देश के जो शंक्राचारियों की पीठ है उन पर बैठे हुए जो लोग है वो बयान बाजी कर रहे हैं और केवल बयान बाजी नहीं कर रहे हैं बलके विघन पहुचाने की चेश्टा कर रहे हैं ये उनकी अपनी इगो है या पीछे से कोई चावी भर रहा है किसी के हाथों में खेल रहे हैं और जो शुब काज जिसकी प्रतीक्षा नाकेवल देश में रामभक्त कर रहे हैं हम तो ये देखते हैं कि जो भारतिय नहीं हैं गैर भारतिय हैं वो भी राम के बजनगा रहे हैं उनके वीडियो आने शुरू हो गए हैं जर्मनी की एक गाई का ने राम आएंगे आएंगे राम आएंगे एक गीत गाया है तो दुनिया का अधिकांश हिस्सा इस समय रंग में रगा हुआ है और राम मैं है एक सो साथ देशों में इसका लाइव परसरन होगा सजीव परसरन होगा पचास से अधिक देशों के प्रतिनी धी आयोध्या में होंगे बाईस को इसके बावजूद हम देख रहे हैं कि जो पीठों पर बैठे हुए हैं और जो खुद को संक्राचारिय कहते हैं इन में से एक आद संक्राचारिय तो ऐसे हैं कि जिनके मामले अदालतों में लंबित हैं कि वो शंक्राचारिय विधिवत रूप से चुने भी गए हैं विधी विधान से या बलात वो मट पर बैठ हैं जाकर के। ऐसे लोग अगर यूट्योबर्स को जाकर के इंटरव्यू दें और इस समारोहों को लेकर के और शुब अशुब को लेकर के अधुरे मंदिर को लेकर के बाते करें तो फिर प्रशन खड़े होते हैं। मेरे साथ मुंबई से जुड़ रहे हैं वरिष्ट पत्रकार लेखक मनिशी चिंतक भाव तोर से कर तो आज भाव से इस पर और इस से जुड़े हुए दूसरे प्रशनों पर चर्चा करेंगे भाव नमस्कार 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 बहुत स्वागत है बहुत अभिनंदने भाव इध इसके बावजूद के एक शुब काज हो रहा है और ऐसा काज हो रहा है जिसकी परतीकशा दशकों से क्या सदियों से थी, 500 वर्शों से थी और बाकी सारी चीजों का चोड़ भी दें, बाकी सारे जगड़े चोड़ भी दें तो आज ही प्रधान मंत्री का एक बयान आया है, आज वो महराष्ट में हैं और वहां उन्होंने 90,000 परिवारों के लिए जो आवासिय योजना है, उसका स्री गनेश किया है, उन्होंने कहा है कि तिरपाल से निकल करके भव्य और दिव्य मंदिर में हमारे रामलला जाएंगे क्या यही परियाप्त नहीं था सब के लिए के अंधर में, बारिस में, धूप में, जाडे में, तिरपाल में अभी तक रामलला को अभिशप्त कर दिया गया था बैठने के लिए, रखने के लिए और अब उनका एक भव्य मंदिर बन रहा है, तो जो भी आस्थावान है सब को एक जो ठोकर के इस यग्य में आहूती देनी चाहिए थी? यह तो यह देखो पहली बात में जो शंकराचारे से निकल कर आई है, उस पर बावाल मचाया जा रहा है, इनी लोगों ने तो हिंदु धर्म का नुकसान किया है, जब तक मेरी जानकरिया, मैं धर्मे शास्त्र पगरे जादा नहीं जानता, थोड़ा पुछ पड़ा है, तो यह शंकराचारे की चार पिठो के स्थापना अधी शंकराचारे ने की थी, जो केरल से निकल कर हिमाचल तक हिमालय तक गये थे, और उसके बाद उन्होंने हिंदु धर्म का पुनरुथान करने के लिए यह चा अधी शंकराचारे ने चार पिठ बनाए, तो आप जिनको वहाँ पर स्थानापन्य किया गया, हम जिनको नमस्कार करते है, वंदन करते है, वो यह ना भूले कि वो निमित्तमात रहे, इंदु धर्म मानने वाले है, इसलिए शंकराचारे है, कोई वैटेकन सिटी में मक्का में या यूरोप में या अमरीका में कोई शंकराचारे का पिर्थ नहीं है, क्योंकि वहाँ इस धर्म की मान्यता नहीं है, मानने वाली लोक संध्या बहुत कम है, तो यह जो देश है, यहाँ हिंदु धर्म का उद्बव हुआ, और अलग अलग पंध उसके निकले, फिर भी कि हम शंकराचारिया यानि हिंदु धर्म को हमारा फेडरेशन मानते है, तो आप कौन व्याख्या करने वाले हो, तो आप जो कुछ परिवाशा करते हो, डेफिनेशन देते हो, उसका कोई कॉंस्टिटिशन में यह भी समावेश भी नहीं है, कि मंदिर कैसे बनेगा, क्या ब हमाता नहीं, लेकिन हमारी धारणा जो होती है, हमारी श्रद्दा जो होती है, उससे उपत्थर को भी भगवान माना जाता है, हमारे मराथी में एक कहावत है, जगडाला सिंदूर फस लगी तयता देवो तो, यہनि हंदूर जो होता है, ठनुमान की लाल कलर होता है, बहु कर तो उस पत्तर को लों भी लगाया जाए तो उस पत्तर को लोख हनुमान बनना स्थोरू करते हैं। उधर स्रद्दा से मत्ध टेकते हैं, आर्थी करते है। इसके बाद वो भगवान बन जाता है वेकिन वो असली में पत्थर होता है वो पत्थर है वो उसको भ्रमीत नहीं होना चाहिए कि मैं भगवान हूँ तू भगवान नहीं है लोग आकर वहां मत्था टेकते हैं अपनी सर्दा इकठा कर देते हैं उससे एक टाकत बनती है उसको भगवान मानते है ना कि उस पत्थर को अगर वो पत्थर खुद को भगवान मानने लगे और इधर उदर हिलने डूलने लगे तो लोग उसको पिशाच्च मानेंगे ये समझना जरूरी है श्रद्दा का मतलब धर्म होता है वो हिंदू हो इसलाम हो या क्रिस्चानिटी हो और कोई धर्म हो जब श्रद्दा इकठी हो जाती है तो वो धर्म बन जाता है और धर्म बनने के बाद उसके यह ऐसे पुरोहीत या पुजारी खड़े हो जाते और सक्था सिखाना शुरूगर देते कि यह धर्म है यह नहीं है और आपको किसने मोला है मुंबई में आप अपन सब्सक्रा नहीं होती थी आज देखो तो मुंबई में आने वाला हर कोई सिद्धिविनाइक जाना चाहता है पचास साल पहले मैं मेरी बच्पन मेरा सब लालबाग में काया है जिसको आज लालबाग का राजा करके पहचाना जाता है और 11 दिन उधर स्थाना पन्ना होने व मैं दोने चाहिए जी जाता है है लोग गये लोग बढ़ते कैका अरवा बनता गया वर्ना तो वह मिट्टी होती है न मिट्टी कहीं ने किल अ करते भी सरजन भी करते है प्राण प्रतिष्टा करते हैं और विसर्जन भी करते यह शंकराचार यह ना भुले कि राम हमारी स्रद्धा है और हमारी स्रद्धा किसी शंकराचारे के रेकर्गनेशन चे मान्यता से नहीं बन दी हमारी मान्यता है इसलिए राम है और आप राम के पुजारी हो सकते हो नहीं होना है तो हट जाओ हमारे स्रद्धा से मत खेलो यह जो आज बोल रहे है कि प्राण प्रतिष्टा पहले अरे मंदिर बाद में बनते जाता है पहले एक कोई मुर्टी होती है आईस्ता आईस्ता यों अल्लटल्मनागत लुज्जय यह तीन देविया हुबाल नाम के भगवान की हुआ करती थी उनको देविया मानते थे इस्लाम पूरवा लोग अब उनकी म्यूजियम में जो मुर्थिया रखीए वह मुझयम ठुटा कर दिया गया को लाक हो के लोग अरव लोग कोा जा रहे कि अर्वों की वह दैवी है जो अभी उनका राजा है राजपूतर है उसने कौशित कि इसलाम हमारी आइदिन्टीटी हमारी पहचा नही है अरव नैसनैलिटी यह हमारी पहचा नहीं तो लोग उस मुर्तियों के पास जाने लगे है तो ये क्या होता है चौदा सो साल वो भी मुर्तिया मुजियों में बन पड़ी थी या काबा में बन पड़ी थी उसकी पुजार से न शुरू हो गई है क्योंकि वो उनकी पहचान है हजारों साल की पहचान है तो राम भगवान स्किराया ये हमारे सवधा का स्थान है उसका डेपीनेशन किसी ने करने की जुरूरत नहीं है क्योंकि हमारे मन में जो राम है हम उसका प्रतिविम्मिय हमें जो मंदिर बन रहा है वहां देक रहे थे बहुत सारे साल Spring देड़ सो साल वह वहां मस्जिद बन गई फिर भी वह मंदिर रहा और आपको एक बात बहता रूँ दो हजार साल पहले जब इसरेल द्वस्त गिया गया उस पर ख्रिष्चानिटी का कमजा हो गया और किसी का कमजा हो गया दुनिया भर यहूदी लोग फेके गए हकाल दिये गए भगा दिये गए हर साल उन्होंने अपने मन में एक सद्धा जता कर रखी थी जिन्दा रखी थी और यह उनका जो नया साल शुरू होता है तब मिलते थे एक deux में फिर से इस्रेल एक्जिस्टम में आ गया क्योंकि वह जमीन पर नहीं था उसका कोई नक्षा नहीं था लेकिन दिमाग में था दिस्ट में था दिल में किढ़ीयों से था इसलिए इस्ट बना तो शंकराचारिया जंग लेते हैं मर जाते हैं उससे कोई कुछ नहीं होता राम का भी जन्दम हो गया देहान तो हो गया बाकी सब हो गया लेकिन राम एधारणा है राम एश्रद्दा है तो हमने उनकी कठाये बनाई हमने उनकी मुर्ती बनाई वो मुर्ती और मुर्ती की प् सुप्रीम कोड़ ने भी वह डिस्पूटेट था जो भी नहीं माना था तब भी तंबू में रामलल्ला थे हमारे हजारों लाखों लोग जाकर उसका डर्शन लेते थे क्योंकि मुर्ती क्या है बात महतों की नहीं है हमारी स्रद्दा क्या होती है महतों की बात और कानून मी क्या होता है हम मानते है इसलिए कानून होता है और कानून होता है हमारी माननेता से उससे ही Supreme Court हो, Court हो, Police हो, Government हो, सवसद हो, यह सब हमारी मान्यता है, हमारी स्रद्दा है, यह किसी शंकराचारिय हो, या कोई Supreme Court का जज हो, उसने Parliament को मान्यता नहीं दिये, We the people of India, हम भारत के नागरी को ने उसको मान्यता जिये, इसलिए वो सवसर है, उसमें जिसको बहुमत है, वो इसलिए सरकार है, कि We the people of India recognize, वो कौन होते हैं शंकराचारिय हो, जो अपने मसले, Court में लेके जाते हैं, यह हमें धर्म क्यों सिखाएंगे? कि एक में कहीं पढ़ रहा था, किसी ने टिपनी की है, कि जरा किसी गाउं में निकल जाईए, किसी कस्बे में निकल जाईए, किसी शेहर में निकल जाईए, किसी से पूछिए, कि जो चार पीठ हैं, उन चारों पीठों के शंकराचारियों के नाम बता दीजिए, पढ़े लिखे लोग भी इनके नाम नहीं जानते हैं क्या ये वाकई हिंदुओं का प्रतिनी जित्व करते हैं क्योंकि ऐसे अनेक अवसार आये हैं ऐसी अनेक घटनाई हुई हैं जब शंक्राचारिय चुप थे पता ही नहीं था के शंक्राचारिय भी हैं हमारे देश में और इतनी ब प्रतिता गोव्मेंट ने तमिल नाडू के उठाकर जेल में डाल दिया था तब बाकी के तीन शंक्राचारिय बाहर निकले थे क्यों नहीं निकले थे हां मुरारी बापू हो या श्रीशी रवी शंकर हो इन लोगों ने जंतर मंतर पर जाकर दिल्ली में अंदोलन किया एक जब आप पर अन्याय हुआ उनको जमीन पर लेटाया गया ना चदर जी गई ना बिचाना जी आ गया गया बुरी हालत में उनको ट्रीटमेंट जी गई तब शंकराचारिय कहां थे कमसे कम आवास तो उठाते आज जो प्रानप्रतिस्ता के नाम पर आवास उठाने की कोशि जमाचारिय हो तो धर्म तक सिमीत रहो उसको ही सेकुलरिजम बोलते हैं सेकुलरिजम का मतलब क्या होता है राजनीती और धर्म अलग होता है राजनीती के जो फैसले होते उसमें धर्म मारतंड कोई नाक नहीं डाले उसमें हाथ ना डाले ना हस्तक्षेव करे इसको सेकुल अजहारियों की साक्स निकाल רहे है यहनि सेकुलरिजम का भी मज़ख उड़ाया जा रहा है जो खुदको सेकुलर मानते है वो किसकी किसको विटनेश कर के खड़ा कर रहे है संगराजर्य इन क्या बात हुए एक जगा बोलेंगे नेरू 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 सुमनात नहीं गए थे और नहीं गए तो तुम क्यों जा रहे हो आपको एक इन्विटेशन न्योता भेजा गया डखोड कबर्ड में डालके रखो या फाड़के फेक दो कुई बात नहीं आप आप क्यों बोल रहे हो पूरी की पू को इससे अलब तरह रहना चाहिए हर गाव में इस देश में हजारों मंदिर खड़े हो जाते हैं हजारों मंदिरों का जिर्णोदार हर साल होता है कितने लोग आपको शंकराचेरों को पूछने आते कि भई मूरत क्या है और यह सब राम जन्व मुमी का मामला चल रहा था कम से कम पिछले 30-35 साल से इस पर अंदोलन चल रहा था बाबरी गिराई गई बड़े गोलिया चलिये हिर्शा हुई है खून बहा है कभी आये शंकराचेरी आगे नहीं आये वो तो ठीक है विश्वा हिंदू परिशद हो बाजपः हो बजरंग दल हो या संत भांतों का अखा हो वो निकल आए कितने शंकराचेर यह बाहरा के उसमें संभीलित हुए थे अगर आप उसमें पहले से नहीं हो तो आप चुप बैठो इनका दुखड़ा यह है को इनको जो महत्वा देना चाहिए था वो दिया नहीं जा रहा है और मैं आपको और है कि यहां बात बता दू कि देज भर के लोग मायावती से लेकर ममता तक खुले शाहु वांबेड कर वगरे बात करते करते न वो शाहु महाराज शिवाजी महाराज के जो यह आज के जमाने के उनकी पिढ़ी के माने जाते है उन्होंने तो अपने जमाने में शाहु महाराज ने इन सब शंकराचेर को नकारा था और कोलापूर में करवीर पीट बनाया उदर एक अपना शंकराचार बना के बिठा दिया था शाहू महाराज ने यह बोलने फुले शाहू आमड़कर बोलने माले शरत पवार वगरे वगरे है वो शंकराचारे की साक्षी निकालेगे यह क्या बात हुए सवाल यह मैं हमेशा इनको बोलता हूँ कि एक बात हमेशा ध्यान में रखो कि आप राम नहीं हो आप भगवान नहीं हो आप धर्म नहीं हो और आपको धर्म की परिवाशा करने का थेका किसी ने भी नहीं दिया मैं मानता हूँ हिंदू, इसलिए मैं हिंदू, मैं मंदिर जाओ, ना जाओ, लेकिन मेरी सद्धा, मेरी धारणा, अगर मैं हिंदू हो, यही तो हिंदू धर्म की खुबसूरती है, सवंदर यह है, कि हमको मंदिर में जाना जरूरी नहीं होता, हमको नवरात्री करना जरूरी वेल्स होता हिंदु धारणा है यह में है और इंसान के दिमाग में होता है वाईसा यह और यह पृखवी बदल जाती तो धर्म दिमाग से निकला हैं और बहगवान भी माथ से निकला है उसकी पर एक साधी एक आपको लो हो एक्जाम्पल देता हूँ था है हमारे को ग्रामर बनाते लिकिन वह भाषा नहीं बनाते फिर भी हम उनको भाषा भिद बोलते भाषा आम जंता बनाती है हमारे अलग अलग भाषा ओंमे जो शब्डा आये है कहावते आई है उनकी अलग-अलग छटाए होती है उनका मीनिंग जो होता है वो कोई भाशा वीद नहीं बनाता यह इसका डेटा कलेक करते हैं और एक ढाचे में डाल देते इसलिए वह भाशा वीद उनको मानते यह गलत है इनोंने भाशा नहीं बना यह भाशा आम जनता एक चोटा सा बच्चा जनम लेता है तो उसको बोलना भी नहीं आता एक साल निकल जाता है उसके मुझ से कोई शब्द निकले तो मराठी घर में पैदा हुआ बच्चा अगर तमिल नाडु में जाके बच जाए उसकी फैमिली तो बच्पन से तमील सीख जाता है अब हमारे व मुझे बहुत अच्छा लगा वो बोले मेर मैं तो नाम से मराठी हु वरना तो मुझे वारानशी की का भाया हूँ याने उत्तर भारतिय हूँ तो मुझे ढंग से मराठी बोलना मी नहीं आता क्यों मेरी फैमिली वहां बस गई है तो भाशा जो होती है वो समाज मिलकर प्रभुत्या झालिक्त नहीं होता तो शंकराचारी बहुता कि उनका मतलब वही हिंदू है वो कहें वह हिंदू है बिल्कुल नहीं हिंदू हिंदु इस देश के करोड़ों लोगों की धारणा है इसलिए आएसे मामले में उनको आने की जरूरत तक नहीं है बहुँ ये बताये ये जो शुब अशुब की बात की जा रही है इससे शुब बात और क्या हो सकती है कि दश्कों से राम लाला तरपाल में थे धूब बरसात जाड़े अंधर तूफान हर तरह की विब्दा में वहीं थे और मैं तो सुनकर के हैरान था कोट की इजाज़त से वर्ष में सिर्फ एक बार उनके वस्त्र जो हैं वो बदले जाते थे इससे दुर्भाग्य पुर्ण बात कोई हो सकती है आज वो भवे और दिव्वे मंदिर में जा रहे हैं इससे शुब बात और क्या हो सकती है और ये लोग शुब अशुब की बात कर रहे हैं मंदिर अधूरा है इसकी बात कर रहे हैं ये ये शंकराचारय है ही नहीं शंकराचारय तो बहुत विद्वान होना ज़रूरी है ये भूल गए कि मुहुरत कहां से निकलता है हम दिवाली कप करते हैं हम दशारा कप करते हैं दशरा कप करते जिस दिन कवरों के खार कवरों को हरा कर पांडवों की जीत हो गई हम उसको विजय दिश्मी मानते हैं ना राम अयोध्या पहुचे वही तो मुहुरत बना है तो आज क्या एक नया मुहुरत बन रहा है नया मुहुरत तहार हो रहा है और आप पुछ रहे समय होता है उसी को मुहरत बनते हैं मनते हैं एक बात साफ सूर्य उगने से कुछ नहीं होता हमारी आग खुली होनी चाहिए एक स्य नो ओकपी तो समझो सवेरा हो गया तो रात के उस वक्त सवेरा हो जाता है, अब चद्दर लेकर ओड़कर बैठ जाओ, और दिन उगाही नहीं क्योंकि मुहुरत हुआ नहीं, ऐसा बोलने वाले को मैं संकराचार्य तक नहीं मानता, कि वो तो हमसे भी दिव्यक ज्यानी होने चाहिए, हम आम आदमी समझ लेते हैं, जो बात इनको समझ में नहीं आ रही है, क्योंकि वो राम से खुद को बड़ा मानने लगे, कि मुझे पूछे बिगर कैसे करते हो, कोर्ट ने परविशन लिया, कोई बात नहीं, लेकिन मेरी परविशन दरूरी है, इसलिए चातुर वर्णे और अस्वर्शता का जन्म हुआ है, जि इसलिए हिंदू धर्म की ताकर घटती गई, एक जूटता घटती गई, और यह नहीं जाती अतनिर्मान करना चाहते है, इनके साथ यह जाते है, जो सेकुलर अर्गुमेंट क्या होता है, कि यह तो ब्राह्मन धर्म है, दलित अलग है, दलित शुद्र थे, दलित हिंदू न के खिलाफ होने चाहिए, यह जो अस्वुषता पहिदा करते है, यह आधूनिक चातुर वरने के ब्राह्मन है, और यह समाज में भेद निर्मान करना चाहते है, और उनको अगर शंकराचार ताकत दे रहा है, तो शंकराचारिय मनुवादी बोलना चाहिए, जो मनुवादी गाली बन चुकी है, तो आप कौनता ही करने वाले हो, इस देश का सवीदान जो है, वो सवीदान किसों कोई मूर्त धुन कर उस तारीक को उस दिन सम्मत नहीं हुआ है, ना उसका अमल हुआ है, तो आज के जमाने में शंकराचारे की जरूरत नहीं है, यह दिखाने की शायर कोशिश कर रहे हैं, कि हम सिर्फ अवचारीकता है, हमको कोई पूछता नहीं, अपने आप यह उद्दो ठाकरे जैसा हो गया, कि उनको सिर्फ अपना अपना दिखाई दे रहा है, और यह इसलिए फिर यह शुब है, यह अशुब है, आपको खुस होना चाहिए, अरे दिवाली होती है, जोपड़ी में रहता है, तो भी कुछ मिठा खाकर जैसे किसी को दो हजार का, दस हजार का गिप नहीं दे सकता, खाली एक गुड़ या शक्कर मूह में डाल लेता है, और उसकी दिवाली बन जाती है, लोकि आनन्द मानने की बात होती है, सुख मानने की पर्मन जाती है, ना कि वो स्तुवे में है, और स्ंकराचार्य क्या है, ब्रह्म सत्त जगन मिठ्या, जो डिखता है, वो कुछ समय के लिए होता है, पर्मनेट नहीं होता है, स्रद्दा पर्मनेट होती है, मंदिर भी पर्मनन नहीं होते मुर्तिया भी समय के साथ घटते जाती है हाथ लगाने से मत्था टेकने से पत्तर भी घट जाता है लेकिन स्थद्धा कायम रहती है इसलिए हम वहां पहुशते है हमारे मराठी में पंदरपुर का यूगे 28 से विटेवरी हुआ पुंडलिक ना तो पुंडलिक ने एक इट फेकिती बोले इस पर खड़े रहो में माँबाप की सेवा खतम होते ही आ जाओंगा 28 यूग चले गए और फिर भी पंदरपुर में बसे ये हिंदू इजम होता है ये हिंदु धर्म होता है अगर ये शंकराचारियों समझने या रहा है वो शु हमको अगर शुब घड़ी लगती है बस वही शुब घड़ी होती है और इतने करोडों लोगों को अगर 22 जन्वरी का वो समारो है वो और शुब घड़ी लग रही है तो आप कौन होते हैं वो आशुब बोलने वाले बहु एक चित्र दिखाता हूँ मैं ये अरुन गोविल हैं जिन्होंने रामायन सीरियल में राम की भूमी का निभाई थी एक एयरपोर्ट पर जा रहे थे एक महिला आई और सीध है उनके पैर पकड़ लिए लेट गई वहीं पर ये चित्र क्या सब कुछ बयान करने के लि किया था वो आयोध्या गए थे एक शूट के सिलसिले में वहां पर राम भक्तों की भीड लग गई इनको देखने के लिए ये क्या शू करता है ये तो आपने बहुत बड़ी बात थे मैं आपको छोटी बात बता दो अरुन गोविल ने एक किस्सा बोल दिया था वो कही तम स्टूडियो में तमिल नाडूगे किसी और वहां उनका शुटिंग खतम हो गया था वो परगे के पीछे बैठा सिग्रेट पी रहे थे तो एक कोई तमिली राम भक्ता आ गया और उनको देखकर इतना घुस्सा हो गया उले शरम नहीं आती हम रामायन देख देखकर आपके पिच्चर जो था थित्र था उसको नमन करते थे और आप सिग्रेट पी रहे तो गोविल ने बोला वो दिन है और आज का दिन है मैंने सिग्रेट छोड़ दी क्योंकि लोगों के मन में वो भावना जो है वो समालना मेरा काम है अगर ये बात शंकराचारे नहीं समझ रहे त तो वो शंकराचारे हो नहीं सकते हैं और बात बोल दूँ कि यह जो अभू मुझे इंविटेशन मिला है मैंने आपके प्रोग्राम पर अभीशेक के प्रोग्राम पर वोगरे बोल दिया कि मैं मैं नहीं मानता कि मुझे मिला है जो जो मुझे सुनते हैं उन सबकी तरफ से प्रतिनीती तो पर रिप्रेजेंटेशन करके मुझे बुलाया गया है बहुत तोर से करको नहीं बुलाया गया है बहुत तोर से करको अगर हजारों लाखों लोग सुनते हैं तो उनको उनकी श्रद्दा का भी नूता है ऐसा मैंने बोला था आपको याद होगा और आपके प्राह्म प्रतिष्ठा का हिस्सा हो जाएंगे तो वापस आने के बाद आपके पाउच हुएंगे, वही राम हमको मिल जाएगा, इसको शरब्दा बोलते हैं। यह बड़ी बात होती है। तो वह स्रद्धा होती है। वह नहीं सोचते कि भई मैं जाने वाला हूँ। याने मैं भगता हूँ। लेकिन मैं हिंदू हूँ। तो मेरी स्रद्धा का एक्स्प्रेस करने का तरीका अलग है। बाकी के लोग अलग करते होगे। सही बात है। भाव मैं दो छोटी-छोटी क्लिफ दिखाना चाहता हूँ ऐसे लोगों को, जो विवाद खड़ा करने की कोशिश करने शुब महुरत पर एक वरद्ध है, बुजूर्ग है। उनको निहमतरन पत्र दिया गया है, अक्षत पत्र दिया गया है। और जरा उनके भाव देखिए। वो कितने भाव विवल हैं, आप इसका अंदाजा लगा सकते हैं। एक दूसरा क्लिफ में दिखाता हूँ, जिसकी मैंने चर्चा की थी अभी, कि सीता का किरदार निभाने वाली दिपी का चिखलिया और राम का किरदार निभाने वाले अरुन गोविल और सुनील लहरी जो लक्षमन का किरदार निभा रहे थे, वो आयोध्या में, आयोध्यान समीती ने इनको कितना प्यार किया, कितना सम्मान दिया, दिपी का चिखल करिया कि इस छोटे से क्लिफ से जड़ा आप समझने की कोशिश करिए इतना प्यार दिया यहां पे कि मेरी आग पर आई है I don't know what to say तुन्होंने मुझे यह दिया और पानी दिया क्योंकि कहते है कि घर से बेटी सुखा कला करके नहीं जाती है और खाली बोद नहीं जाती कि उनको लगता है मसीता चीन ओ माई गॉड यह भाव हैं लोगों के और यह सम्मान है लोगों का इनके प्रती जिन्होंने एक सीरियल में राम लक्षमन और सीता के किरदार निभाए उनके प्रती भी लोग किस तरीके से स्रद्धानत है यह अगर शंक्राचारिय समझ जाए तो शायद उनकी समझ में आ जाएगा पर भाव एक बात आपको और बोलो श्रद्धा उन्होंने हमको समाला आगे चलकर हम उसको मां बोलने लगे वो मां हो गई इसका सबूत क्या है उसका सबूत क्या है हम मानते हैं यह बाप है यह मां है तो है क्योंकि हम मानते हैं हम खुद को भरतिय मानते हैं हम खुद को हिंदू मानते हैं अब देखिए इसलाम दुनिया पर फैला हुआ है उन्होंने भी अल्ला को देखा नहीं है ना फिर भी नभी पर जो विश्वास करते हैं वो अल्ला के होने पर विश्वास करते हैं तो धर्म तो वही होता है धर्म का मतलब विश्वास होता है सब का साथ सब का विश्वास और सब का प्रयास समझते हो यह मजाक नहीं था सब का विश्वास सब का साथ सब का विकास सब का विश्वास और सब का प्रयास इसका मतलब उसमें भी राजनीती था और धर्मनीती थी समझने के लिए आखे खुली होनी चाहिए दिमाग के डरवाजे खुले होने चाहिए इसके लिए शंकराचार्य नहीं होना पड़ता नहीं होना पड़ता दत्त की कलपना क्या है जब तीनों भगवान साक्षात रम्मा विश्णु महेश जब उस रुशी की पत्नी को गोलते क विवस्त्र होकर हमको खिलाओ तो उनको स्तनपान कर देती है बच्चे बना देती है उससे दत्त का निरमान हुआ ऐसी कलपना है ना बेलकुल तो इस पर लोगों की स्रद्धा क्यों है कि एक जगा हमारा वुरत भी समालेंगे तो वो वुरत समालने के लिए उस एक रुशी की पत्नी में इतनी डाइवीशक्तीय आ गई कि उन्होंने तीनों भगवान को बच्चे बना दिये तो स्रद्धा का मतलब आप नहीं समज़ूगे तो विश्वास का मतलब नहीं समझगे तो आपको धर्म समझ में ही नहीं आएगा सायंस भी धर्म श्रद्धा होती है सायंस भी परफेक्ट नहीं होता आहिस्ते आहिस्ते करके उस चीज पर हम भरोसा करते हैं भारत की पहली रेल शुरू गई मुंबई से ठाना तक 20 मिलो की 32 किलोमेटर की रेल जब शुरू गई तो उसके खिस्ते आप पढ़िए आसपास उस वक्त हो मुंबई इतनी बड़ी नहीं थ लोग डरकर भाग जाते थे गाउ गाउ में छुप जाते थे उसकी आवाज आती थी वो दौडती आपके लिए ना घोड़ा है ना बैल है और कैसे दौडती है लोग डरकर भाग रहे थे आज कहां आगे हम तो उसका मतलब वो डर गलत था ऐसा नहीं समय बदल गया है नहीं परफेक्ट होता रेल के भी एक्सिदेंट हो जाते तो मुद्दा इतना है कि हिंदू ये श्रद्धा है वो मंदिर में ही ऐसा नहीं है लेकिन कुछ लोगों के लिए मंदिर जरूरी होता है उनको दिखाना मैंने कहीं पड़ा था कि ये पीपल का पेड़ होता है या दूसर चोटे फल होते वो फल जो पकते है तो खाने की लिए दुनिया भरके अलग-अलग स्पेसिस के पंची आते अगर वो पहल कहकर उन पंचियों की जो विष्ठा है वो गिर जाती है जमीन में तो जमीन को सुपिक बना देती है अब ये पूरा साइंस जो है वह आम आदमी को स बना दिया भगवान का पैड बना दिया बहला ये दो पिंट नहीं तोड़ने कि समझा तो श्रदा ऐसे बन जाते है जब प्रतीक बनता है प्रतीक बनन झा सि Wool किसी को किसी कुछ ने कुछ गलत दिया उसका फोटो निकालते इसको डामबर लगाते उसको जूते से मानते क्या होता है असली इंसान को तो जूते लगते नहीं वो भी प्रतीक होता है तो इंसान की जिंदगी प्रतीकों से बनती है अगर ये शंकराचारिय हो या कोई विद्वान प्रोफेसर कोई भी हो उसको अगर समझ में नहीं आता है तो उसका ज्यान मिट् द्रश्य देख रहे हैं जिनको धर्म का पालन करना चाहिए वो राजनीती कर रहे हैं और जो राजनीती आपको एक कहानी छोटी सी बता दूगा ये कहानी बहुत 40 साल 50 साल पहले महीने ही बनाई थी एक बालक वर्षे शुरू था एक कोई सत्तर की दशक में एक बालक वर्षे बनाया गया था दुनिया भर में चाइल्ड येर करके तो गुस्प में हम एक श्री नाम के विकली में काम करते थे तो बालों को पर बनी हुई कहानिया है सब कुछ हम हर आपते छपते थे तो मैंने किस्सा बना दिया था इन्हें कहानी बना दी थी कि एक बच्चा अपने प तो तुमको ले आई तो आप कहा से आए तो तेरे दादा को बेटा चाहिए था तो तेरी दादी को भेज दिया तो तो बेटा रात को अपने डायरी में लिख देता है पिछले चार पीडियो से है हमारे धराने में हमारे परिवार में सेक्स का पूरा अज्यान है यह आजके सब प्रत्राण प्रतिट्रा पर बोलने वाले विद्वाने ना वह मुझे भूज बालक जैसे लगते क्योंकि कुछ बाते बता ही नहीं जाते तो वालक जब समझा रहा है और वह आगे-आगे पूछ रहा है तो बाप बता नहीं पाता जी और बेटों का समझ लेता है कि बाप को पता ही नहीं वो खुद कैसे जन्ना है कुछ बाते ना बताते हुए आगे चलकर बच्चे को समझ जाता है समझ जाता है इसलिए छुपाने वाला बाप भी गलत नहीं होता और समझने वाला बच्चा भी गलत नहीं होता है दोनों के समझ में जो फरक है उसने हे गडबर पहड़ा हो जाती यह बिलकुल सही का रहा रहा है वह यह कि जो जिनको धर्म का पालन करना चाहिए वह तो राज़नीति करते हैं दिखाई दे रहे है और जो राजनीति जय है प्रधान संत्री वो धर्म का पालन करते हुए आज लुंकर दिखाई ते रहे पर यह इन के लिए एक बड़ी शीक है वह जिस तरीके से अनुष्ठान कर रहे हैं सारे यम नियम का पालन कर रहे हैं धर्ति पर सो रहे हैं और भरन के नाम पर केवल नारियल पानी ले रहे अब आपको बता दू उस समय की बात है 400 साल 300 साल पहले की अमरेया नेता जी पालकर नाम के शिवा जी महाराज के समय के एक बड़े सेनापती थे वो कनवर्ड हो गए थे मुस्लिम हो गए तो उनको जब शुद्धी करन करके फिर हिंदु बनाना था तो उस समय के जो पुरोही इसाल पुसद्धी ब्राह्मन वगड़ा थे उन्होंने इंकर कर दिया था है महाराज शिवाजी महाराज बोले भाड में जाओ तूम उन्होंने अपने तरीके से कहां कहां से ढून कर लाए और नेता जी पालकर को फिर से हिंदू बनाया और फिर से हिंदू बनाया नहीं अपने परिवार की लड़की से उसकी शादी कर दी जो आगे चलकर नेता जी पालकर मरठा होके बड़े नेता सनापती बने थे तो अगर शिवा जी महाराज ऐसे महान पंदितों को या संकराचा राम है मुखे सबस्केते टो गीमत नहीं दे रहे तो शवाजी महराज की लाइन पर चल रहे है। मुझे अभिमाने मुधी का मुधी जैसा शिव भक्त है याने शिवाजी महराज का भक्त दूसरा नहीं है। अगर ये शंकराचारे को अलग रखकर अपना काम कर रहे तो बिल्कुल सही है और शंकराचारे को धर्म का पालन करना चाहिए धर्म नीती की मर्यादा में रहना चाहिए राम का नाम ले रहे हो अरे राम मर्यादा पालने वाला पुरसोत्म माना जाता है और आप अपनी मर्या पर बात नहीं कर रहे महंतों पर बात नहीं कर रहे बेलकुल और आज आपको याद होगा 2013 में कुछ कुम्ब वगड़े हुआ था और धर्मपरिशत थी मोधी जी धर्मपरिशत में नहीं गए थे और मैंने कई उसके बाद उनका बयान पढ़ा था तो मैं धर्माचारिय नहीं हूँ तो मैं वहाँ कैसे जाओंगा वो नहीं गए थे और चुनाव तो सामने था आज अगर नहोता नकारने वाले लोग है तो उस वक्त मोधी ने भी नहोता नकारा था लेकिन उसका रिजनिंग गिया था कि धर्मपरिशत में धर्माचारियों को जाना चाहिए मैं तो निकाली थी लेकिन खुद भगवान श्री राम ने अपना भक्त चून लिया कि इतनी अच्छी रियाक्षिंए देखो ब बाकि बोलै अदो निको अलग रुखखा है आपको मूधी को करना है आपको राम से मतलब नहीं है धर्म से मतलब नहीं है शुवशकुन से मतलब नहीं है अपशकुन से मतलब और परम ज्यानी कह रहे हैं कि मुलायम सिंग यादों का भी बड़ा भरी कंट्रिवियूसन है उन्होंने गोली चलवाई इसलिए यह आंदोलन यहां तक ने राजिव गांदी ने तो पहले सिला नास किया था और दर्वाजा खोला था अब किसी कहां कोई भूमी पुजन होता है तो भूमी पुजन के बाद जब बिल्डिंग खड़ी हो जाती है वो भी शरत्पवर ने बनाई है ने ने उसको तो कुदल पहले पुदाल पहले मै ने किया था अरे नेरू का भूमी पुजन होता था और राजिव गांदी उद्गर्टन करते थे ऐसा भी समय है कहां हो आप यह आउटडेटेट सब है एक्सपाईरी डेट हो तुके दवाई भी जहर होती है यह सब खुद को सेक्विलर एंटी मोधी बोलने वाले लोग है हमनगे पुलिटडिक्स की एक्सपाईरी डेट हो गopardy है इसलिए लोग उनको refuse कर रहे हम देखते न दवाई लेने जाते है तो उसका पर एक्सपाईरी डेट होती है तो उस तारीच तक वह दवाई डवा होती है एक्सक्पाईरी डेट ख度 हो गई उसके बाद उससे खाणी हो सकती है घात हो सकता है तो इन सब की और मुझे लगता है दस साल पहले की बात है खुद दिग्वीजे सिंग बोले थे राजियु गान्दी ने हमारे जैसे लोगों को लाया हमारी एक्सपारी डेट हो चुकी है यह कॉंग्रेस अधिवेशन में दिग्वीजे सिंग बोले थ दुरुची है यह लोग समझ नहीं पा रहे यह लोग समझते ना आदमी बाकी का स्थायन समझे ना समझे अपनी तबियत की बात सोचते हैं अपना स्वास समझते लोग इसलिए तो इस देश के मत दाता ये एक्सपाइरी डेट हो चुके सब पार्टियों को सब दवाई को अटा रहे बहुत बहुत धन्यवाद आपने OCN नेटवर्क के लिए इतना समय निकाला और बहुत ही महत्वपूर्ण मद्दे पर तर resort को भी प्राट्धष्टा समहरो के शुबचिंतन करता हूँ देखता हूँ बाज में आभी आने के बाद बहुत लोग मिलेंगे अलग अलग वोगा आने वाले देखते हैं वहां चार दिन में होता है तो चार दिन के बाद में मेरे ही वीडियो होगे नहीं यानि ताजा विडियो नहीं होगे मराठी में हो या हिंदी में हो पच्छिस के बाद में बना सकता हो देखते वहां कौन-कौन मिलता है क्या क्या बाते होती है कितने लोगों से इंटरेक्शन होती है उस वर बड़ी बहुत सारी बाते निर्बर है बहुत शुब कामना है बिल्कुल शुब यात्रा और आप स्वास्त का ध्यान रखें और सभी दर्शकों की तरफ से भी आपको शुब कामने नमस्कार असकार बात